Good morning everyone, sixth class. कैसे हैं आप सभी? I hope all are very good. तो आज हम करेंगे एक्सरसाइज 5.3 और आज ही हम इस एक्सरसाइज को कंप्लीट कर देंगे क्योंकि यहाँ पे जो वो टोटल टू ही क्वेश्चन है, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। हमने जो वो पहले देखिए right angle के बारे में डिस्कस किया, 90 डिग्री मतलब, तो उसके बारे में हमने डिस्कस किया, रेवोल्यूशन के बारे में डिस्कस किया। जैसे एक जो वो यहाँ पे सर्कल है, सर्कल या आप जो क्लॉक ले सकते हो, तो क्लॉक में जो वो हैंड होती है, जैसे आवर हैंड हमने ली थी, तो आवर हैंड जैसे ही यहाँ पे 12 से जो वो 3 तक पहुँची थी, तो हमने जो बोला था कि एक right angle कंप्लीट हुआ। अगर हम बोले पूरे रेवोल्यूशन का, तो पूरे रेवोल्यूशन का जो वो है फोर्थ पार्ट कंप्लीट हुआ, तो हमने बोला वन फोर्थ रेवोल्यूशन। तो ऐसे ही हमने जब वो बहुत सारे क्वेश्चन डिस्कस किए। आज हम देखेंगे, देखिए जैसे मैंने यहाँ पे बोला right angle, ठीक है, ए फोर right angle बन रहे हैं, लेकिन मान लो अगर right angle से थोड़ा सा बड़ा बड़ा बने, ऐसे एंगल बने, ठीक है, या right angle से कम बने, जैसे मान लो ए होता है 90 डिग्री का एंगल, अगर मान लो इतना सा एंगल बने तब कौन सा एंगल बनेंगे, ठीक है। तो आज हम इसी को डिस्कस करने वाले हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे, जैसे यहाँ पे आप एंगल्स देख सकते हैं, acute angle के बारे में, obtuse angle के बारे में, right angle क्या होते हैं, reflex angle क्या होते हैं, या Straight angle क्या होते हैं, ठीक है, इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है यहाँ पे acute angle, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे acute angle की। देखिए हमने जो वो 90 डिग्री का तो हम सभी को पता है, ठीक है। जैसे मैंने जो वो यहाँ पे एक पूरा सर्कल ले लिया, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ, यहाँ से यहाँ तक होगा 90 डिग्री, 90 से आगे चले जाओ तो यहाँ पर ये जो पूरा एंगल बनेगा, मतलब कि पूरी स्ट्रेट लाइन बनेगी, इसको ये तो सभी को पता है कि Straight angle बनेगा। Straight angle means 180 degree. तो एक तो 90 डिग्री मीन्स right angle हो गया, एक straight angle means 180 degree हो गया, ठीक है। अब बात करते हैं acute angle क्या होता है। ठीक है, acute angle, एक्यूट मतलब छोटा सा एंगल, ठीक है, छोटा एंगल मतलब कि जैसे ये जो वो 90 डिग्री का एंगल है, ठीक है, ये 90 डिग्री का एंगल है। अगर मैं 90 से कम की बात करूं, ठीक है, मतलब कि यहाँ से जीरो से स्टार्ट हो रहा है, तो जीरो से अगर मैंने मान लिया यहाँ पे 30 डिग्री बन रहा है, तो ये जो 30 डिग्री का एंगल बना ये 90 से कम होगा, तो इसी को बोलेंगे acute angle. या मेरे पास यहाँ पे 45 डिग्री का एंगल बना तो इसी इसको भी acute angle बोलेंगे। या मेरे पास जब वो यहाँ पे 89 डिग्री का एंगल बना तो इसको भी acute angle बोला जाएगा। मीन्स जीरो डिग्री से 90 डिग्री के बीच में जो भी एंगल होंगे वो सारे acute angle कहलाएंगे। जीरो और 90 के बीच में सारे एंगल acute angle होंगे और 90 डिग्री के एंगल को जो वो right angle बोलते हैं, ठीक है। ये हो गया acute angle. और देखिए 90 से जो भी बड़े होंगे, ग्रेटर देन 90 डिग्री और लेस देन 180 डिग्री, ठीक है, ग्रेटर देन 90 और 180 के बीच में जो वो वो obtuse angle होंगे, ठीक है, वो कौन से होंगे, obtuse angle होंगे। अगर मैं बात करूं 180 से आगे, ग्रेटर देन 180 डिग्री, तो वो जो वो reflex angle होंगे, वो जो वो reflex angle होंगे। जैसे कि यहाँ पे लिखा है reflex angle मीन्स 180 से बड़े angle, right angle means 90 degree, obtuse angle means 90 और 180 के बीच में। ध्यान रखें 90 और 180 Between 90 degree and 180 degree, ठीक है, ये होंगे obtuse angle. Between 90 degree and 180 degree ये होंगे obtuse angle. देखिए 90 डिग्री को हम लोग जो वो एक अलग नाम है इसका right angle, 180 डिग्री का अलग नाम है Straight angle, ठीक है। आ, तो इनके बीच में जो भी एंगल होंगे, जैसे 91 हो गया, 92 हो गया, ठीक है, 179 हो गया, ये सारे एंगल जो वो obtuse angle कहलाएंगे। यहाँ पे जो वो ए लिखा है O B T U S E, obtuse angle, ठीक है। तो acute angle देखिए अब यहाँ पे बात करते हैं, जैसे जीरो, यहाँ पे जीरो, जीरो और 90 के बीच में acute angle होंगे, वन सॉरी 90 और 180 के बीच में obtuse angle होंगे। आ, अगर मैं 180 से भी आगे चला जाऊं तो वो reflex angle होंगे, ठीक है, वो reflex angle होंगे। ध्यान रखें यहाँ पे आ, कि 90 degree right angle, 180 degree straight angle, ठीक है। तो इस बात का आपने ध्यान रखना है। तो ऐसे ही आपने याद रखना है। हाँ, एक और बात, जैसे मान लो यहाँ पे जो वो आ, जैसे मैं यहाँ से चला, ठीक है, मैं यहाँ से चला और मैं यहाँ जैसे पहुँच गया, ठीक है, मैं यहाँ जैसे पहुँच गया, ठीक है। आ, तो ये जो एंगल बना यहाँ पे, ये जो एंगल बना, ये आपको दिख रहा होगा 90 से तो बड़ा है, 90 से बड़ा है मीन्स obtuse angle है, obtuse angle है, 90 से बड़ा मीन्स obtuse angle. अगर मैं बात करूँ रेवोल्यूशन की, ठीक है, तो ये वन फोर्थ नाइन्टी डिग्री से बड़ा है, मतलब कि वन फोर्थ रेवोल्यूशन से बड़ा है, तो मैं बोल सकता हूँ कि between, between one four and between one four and half revolution. देखिए हाफ रेवोल्यूशन मीन्स यहाँ तक पहुंचना था इसने, तो वन फोर्थ मीन्स ए वाला, ठीक है, तो ये वन फोर्थ हुआ और ये हाफ हुआ, तो वन फोर्थ और हाफ के बीच में है ये, तो हम मैं बोलता हूँ between one fourth and half revolution, ठीक है। तो ऐसे भी आपको पता होना चाहिए, तभी आप इन क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी एक्सरसाइज से। यहाँ पे देखिए मैच करना है आपने, Straight angle है सबसे पहले, Straight angle क्या होते हैं वो आपने बताना है, ठीक है। तो यस, यहाँ पे देखिए Straight angle, तो Straight angle सबसे पहले तो एक एक करके सभी को जो वो रीड करते हैं, क्या क्या लिखा है Straight angle. यहाँ पे लिखा है लेस देन वन फोर्थ। चलिए ऑप्शन पढ़ के जो वो बताते हैं कि ये क्या हो सकता है, ठीक है। देखिए यहाँ लिखा है less than one fourth of revolution. देखिए less than one fourth, one fourth का मतलब है नाइन्टी डिग्री, वन फोर्थ का मतलब है नाइन्टी डिग्री। अगर ये नाइन्टी डिग्री से कम होगा, वन फोर्थ से कम होगा, तो इसका मतलब वो acute angle होगा, वो acute angle होगा, मीन्स acute angle जो वो यहाँ पे इसके साथ ही मैच होगा, ठीक है, इसके साथ इसको मैच किया जाएगा। I hope आप समझ रहे हैं। जैसे जैसे मान लो यस acute angle के साथ इसको मैच किया। बी देखिए मोर देन हाफ रेवोल्यूशन। अब देखिए हाफ रेवोल्यूशन कहाँ पे होता था, ए है हाफ रेवोल्यूशन, जैसे यहाँ से यहाँ तक चला 180 डिग्री, तो 180 डिग्री से आगे वाले जो एंगल होंगे वो reflex angle होंगे, तो इसका मतलब है इसको जो वो reflex angle के साथ मैच करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है हाफ ऑफ रेवोल्यूशन, तो half of revolution means 180 degree, 180 degree को Straight angle बोलते हैं, तो ये मैच करेंगे इसको Straight angle के साथ, यस। नेक्स्ट देखिए वन फोर्थ, One fourth revolution, one fourth का मतलब है 90 डिग्री, और 90 डिग्री को बोलते हैं right angle, तो ए हो जाएगा right angle के साथ मैच, ठीक है। नेक्स्ट है बिटवीन, यस ए वाला वो आ गया, between one four and half of revolution, तो ये तो अभी हमने बात की, ये जो वो obtuse angle होगा, ये जो वो obtuse angle होगा। देखिए यहाँ पे वन कंप्लीट रेवोल्यूशन भी लिखा है, इसको किसी के साथ मैच है ही नहीं। अगर यहाँ पे जो वो मान लो 360 डिग्री होता, 360 डिग्री एंगल होता, तो हम बोल सकते थे कि ये कंप्लीट रेवोल्यूशन है, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे। एक क्वेश्चन कंप्लीट होगा, एक क्वेश्चन हमारा बचा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इनके आंसर भी, किसको किसके साथ मैच करना है। नेक्स्ट ये classify each one of the following angle as right, straight, acute, obtuse and reflex. तो आपने बताना है कि कौन कौन से एंगल बन रहे हैं, आपने अच्छे से बनाने भी है स्केल से अच्छे से, ठीक है। ये जो दो लाइनें हैं, तो यहाँ पे दो लाइनें आपस में मीट कर रही है, जहाँ पे मीट कर रही है वहाँ पे एंगल बन रहा है। ये देखिए 90 डिग्री तो कुछ इस तरह से होता है, तो 90 से तो छोटा है, इसका मतलब है फर्स्ट जो वो acute angle है, acute angle है। नेक्स्ट देखिए 90 डिग्री तो इतना सा होता है, ये 90 से बड़ा है, मतलब कि ये obtuse angle है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे ये जो पूरा 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, ठीक है, जहाँ पे ऐसा कर्व लगा होगा वहाँ पे बता रहा है कि वहाँ पे आपने बताना है कि कौन सा एंगल है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे देखिए यहाँ पे अगर ध्यान से देखेंगे तो एक लाइन हो ए होगी, अगर इस ऐसी इतनी लाइन होती तो Straight angle होता, ये Straight angle से आगे चला गया, इसका मतलब है ये जो वो reflex angle होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट ए लाइन बिल्कुल स्ट्रेट है और ऐसे एंगल बता रहा है, तो ये जो वो Straight angle होगा, 180 डिग्री का एंगल होगा। अगर यहाँ पे आप दो एंगल आपको बताए गए हैं, दो एंगल देखिए यहाँ पे, तो 90 डिग्री तो कुछ इस तरह से होता है, ये 90 डिग्री से छोटा है, acute angle है, ये भी acute angle है, ठीक है, दोनों ही acute angle है। आप इनके आंसर भी यहाँ पे देख सकते हैं। यस, तो ऐसे ही आपने सभी क्वेश्चन करने हैं। आ, इन सभी क्वेश्चन को कॉपी पर अच्छे से नोट करें। आपने जो वो ऐसे डायग्राम बनानी है इसकी, ठीक है, एंगल ड्रॉ करना है अच्छे से एक अच्छी पेंसिल से, ठीक है, और आपने इसके नीचे लिखना है कि ये जो वो acute angle है या ये जो वो reflex angle है या right angle है। ओके, आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you and have a nice day.